जय हिंद साथियों, मैं Pankaj Singh एक बार फिर से आपका इस channel VCL with Pankaj Singh पर स्वागत करता हूं। साथियों, आधुनिक इतिहास के इस पांचवें भाग में आज कुछ और महापुरुषों के साथ, जी हां, इस बार एक नहीं तीन तीन सगे भाइयों के दास्तान, जिन्होंने पहली बार यूरोपियों की यानी अंग्रेजों की हत्या करके, खुलेआम सरेआम हत्या करके एक ऐसी अलख जगाई थी जिसको फॉलो करते हुए चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, आगे चलकर न जाने कितने महापुरुषों ने कत्ल किया अंग्रेजों का। लेकिन शुरुआत हुई थी कहां से? उन तीन भाइयों से जिनको एक साल के अंदर में अलग-अलग करके तीनों को फांसी दे दिया गया। कल्पना कर सकते हैं ऐसे माँ-बाप के ऊपर क्या गुजरा होगा। एक बेटा खोने के बाद, फांसी पर चढ़ने के बाद माँ-बाप की दशा क्या होती है, और तीन तीन बेटा खोया। जी हाँ, और, और दौर वही था जो हमने पिछले भाग में देखा था, चौथे भाग में देखा था वासुदेव बलवंत फड़के, एक ऐसे डाकू, एक ऐसे महान क्रांतिकारी, भारत के पहले स्वतंत्रता सेनानी के बारे में हमने जाना था। शायद आपने पढ़ा होगा, ध्यान से देखा होगा, नहीं देखा होगा तो मेरा अनुरोध है, परीक्षा के लिहाज से तो बहुत महत्वपूर्ण है ही, लेकिन आपकी जानकारी के लिए भी, ठीक है। आज हम इस पांचवें भाग में देखते हैं तीन तीन महापुरुषों के बारे में। जहां दौर वही था अठारह सौ उनहत्तर, जिस समय हमारे भारत में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म हुआ था अठारह सौ उनहत्तर में, उसी समय ये तीन भाई, ध्यान दीजिएगा, तीन भाई जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, आ, चापेकर बंधु, नाम सबने सुना होगा, चापेकर बंधु या चाफेकर बंधु, माने महाराष्ट्र के ये भी चितपावन ब्राह्मण थे तीनों, चिंचवाड़ा नामक जगह पे, ध्यान देना, चिंचवाड़ा है ना, चिंचवाड़ा नामक गांव में इनका जन्म हुआ था। और नाम क्या था? दामोदर चापेकर, दामोदर हरि चापेकर, ये थे बालकृष्ण चापेकर और ये थे वासुदेव चापेकर। तीन तीन भाई, ध्यान दीजिएगा, तीन तीन भाई एक साथ देश की मिट्टी के लिए कुर्बान होने वाले तीन तीन भाई चापेकर बंधु। तो कौन थे? दामोदर हरि चापेकर, बालकृष्ण हरि चापेकर और आ, वासुदेव हरि चापेकर, ठीक है। अब थोड़ा सा सीरियल से देखें, हमने फिगर इसलिए दिखाया कि आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाए। तो तीन तीन भाइयों की ऐसी गाथा है जिसके बारे में अगर जान करके उस दौर की राजनीतिक परिस्थिति और उस दौर का क्रांतिकारी जो गतिविधियां थी उसके बारे में काफी जानकारी मिलती है, ठीक है। तो चलते हैं, देखते हैं उनके जीवन के बारे में। तो इनके पिता का नाम था हरिपद चापेकर, ध्यान दीजिएगा, हरिपद चापेकर।
हरिपद चापेकर, ठीक है। ये क्या करते थे? हरि जी का भजन गाते थे। हरिपद माने भजन गा गा करके अपने जीविकोपार्जन करते थे। तो इनके साथ इनके बेटे भी गाते थे, बहुत अच्छे। दामोदर तो बहुत अच्छे गायक थे, बहुत अच्छे मतलब कवि थे और दोनों अच्छे गाते थे। तो ये बहुत ज़्यादा इनकी पढ़ाई लिखाई नहीं हुई, यानी बहुत अच्छी स्थिति नहीं थी, आर्थिक स्थिति। तो भजन वजन गा करके, जैसे आजकल मंडली के रूप में लोग गाते हैं और आ, कमाते हैं, तो ये लोग भी भजन वजन गा करके अपना जीविकोपार्जन करते थे, ठीक है। वैसे भी जीविकोपार्जन का साधन नहीं था भजन, उनके जीवन का एक हिस्सा था। बहुत ही एक तो ब्राह्मण घर में थे और दूसरे इस टाइप के कार्यों में उनका बहुत मन लगता था, ठीक है। तो हरिपद चापेकर और उनकी माता जो बहुत धार्मिक थी, बहुत ही सहिष्णु थी। कुल मिला जुला करके महापुरुषों के माँ बाप की कहानी यही होती है, ठीक है। तो तीन बेटे थे, कौन कौन थे? दामोदर, ध्यान दीजिएगा, दामोदर और बालकृष्ण उनसे छोटा, और वासुदेव। इनका जन्म अठारह सौ उनहत्तर, ध्यान दीजिएगा समय वही 1845 से जो उस दिन 1873 की बात हो रही थी, ये 1870 और ये 1873, ठीक है। बस वही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद कहा जाता है कि भारतीयों ने सर उठाने की कोशिश नहीं किया, तो क्यों नहीं किया? बार बार किया है, बस हमको पता नहीं है। उसी लिए तो इन सबको कुरेद कुरेद कर आपके सामने पेश कर रहा हूं। जानिए, पढ़िए, समझिए और समझाइए लोगों को कि हमारे देश के ऐसे महापुरुष क्यों छिप गए और क्यों नहीं छपे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं उस समय महाराष्ट्र की दशा क्या थी। उस समय तिलक जी का जमाना था, बाल गंगाधर तिलक। साथियों, आपको शायद कष्ट ना होगा, लेकिन हमें तो बहुत कष्ट होता है कि आज भी ऐसे महापुरुष को भारत रत्न नहीं मिला। इनके सामने अदने अदने लोगों को मिल चुका है भारत रत्न। ये किसी रत्न के मोहताज नहीं है, खुद ही भारत के रत्न थे, लेकिन फिर भी ये वही तिलक हैं जिनसे मिलने के लिए क्रांतिकारी लोग उनके गाड़ियों के नीचे सो जाया करते थे। राम प्रसाद बिस्मिल से तो इनका इतना लगाव था बाल गंगाधर तिलक कि गाड़ी के नीचे लेट करके इनको उतार करके और किस प्रकार से इनको सम्मान दिया था, वह काबिल तारीफ है। तो तिलक का वो जमाना था, राजेश खन्ना का एक जमाना था कि लड़कियां खून से पत्र लिखा करती थीं, उनको उनके गाड़ी के नीचे सो जाया करती थी। तो राजेश खन्ना फिल्मी स्टाइल, ये सब चीजें तो भौकाली दुनिया होती है, लेकिन ये बंदा चट्टान विवेकानंद जी से मिलने के बाद स्वामी जी ने इनकी तारीफ तो जो कहा कहा, इन्होंने जो स्वामी जी के बारे में कहा, जिनकी मानसिकता थी सन्यासियों के प्रति के सन्यासी बहुत विद्वान नहीं होते हैं, ये छलिया होते हैं, तो उनका तो मानसिकता तो बदल ही गया। बट विवेकानंद जी भी जान गए कि तिलक तिलक है, तिलक बाल गंगाधर तिलक एक ऐसा शेर, सच्चा शेर है ना। ये कहिए कि शिवाजी के बाद सबसे बड़ा, अगर पूरे महाराष्ट्र को, मराठियों को इकट्ठा करने वाला, या कहिए कि उसी विचारधारा की बदौलत पूरे देश को इकट्ठा करने वाले थे तो बाल गंगाधर तिलक। इनके प्रभाव में कौन बच सकता था? इनके प्रभाव में ये तीनों भाई थे, बिल्कुल जाबाज की तरह इनके मन में भी देशभक्ति की हिलोरी मार रहा था। ये सोच रहे थे कि कुछ ऐसा मौका मिले कि हम भी देश के लिए कुछ योगदान करें। तो इनके भाषणों को सुनते थे, इनके लेखों को पढ़ते थे। क्योंकि आपको पता होगा कि इनकी दो पत्रिकाएं थी, केसरी और मराठा। तो ये दोनों पत्रिकाएं तो अपने आप में एक मिसाल थी कि ये दोनों क्रांति की जो बोलते हैं अलग जगह ही रहे थे। केसरी मराठी में, मराठा अंग्रेजी में, इन दोनों में इतनी भयानक भयानक बातें लिखते थे तिलक जी कि उसको फॉलो करने के लिए सारी जनता, सारा युवा वर्ग उमड़ पड़ता था। तो उसमें ये भी थे, इनके पक्के गुरु थे, या ये कहिए कि इनको मतलब ऐसे नहीं थे कि दूर से गुरु मानते थे, मिले भी थे, मिलकर इन्होंने आ, अपना शिष्यत्व ग्रहण किया था। किससे? बाल गंगाधर तिलक से। तो बाल गंगाधर तिलक ने क्या कहा था कि देखो जमाना वो नहीं है कि कोई एक थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल भी आगे कर दो। यद्यपि यह गांधी जी का अभी आविर्भाव नहीं हुआ था हमारे भारत में, ठीक है, और साथ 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 जन्म लिए थे, लेकिन फिर भी तिलक जी का कहना था कि कोई एक थप्पड़ मारे तो दोनों गाल में थप्पड़ मारो और हो सके तो दांत तोड़ दो, उसका निकालकर दांत भी तोड़ दो, जिससे दोबारा यह सर न उठा पाए। क्योंकि ऐसे लोगों को छोड़ने का मतलब है कि आप अपने दुश्मन को पैदा कर रहे हैं, और जब दुश्मन आपके सर पर ज्यादा होते हैं तो खतरा तो हमेशा रहता है। तो तिलक जी उस विचारधारा के थे, उग्र विचारधारा के। ध्यान दीजिएगा, तिलक को ही अध्यक्ष बनाने के चक्कर में कांग्रेस में फूट हुई थी। 1907 का सूरत अधिवेशन में कांग्रेस में जो नरम दल गरम दल बटा था, वो चाहते थे कि तिलक को बनाए, वो चाहते थे कि बोस को बनाए, रासबिहारी बोस, ठीक है, रासबिहारी घोष सॉरी। तो इनकी बातें सुनकर इनके मन में आग लगी रहा था, और ये सिद्धांत इनका वही था, सिद्धांत माने खून के बदले खून, जिंदगी के बदले जितने जिंदगी, और दांत के बदले दांत। एक हाथ एक थप्पड़ मारते तो दो थप्पड़ मारेंगे, ठीक है, यहां तक कि दांत भी उखाड़ लेंगे कि आप जिंदगी में विष न बो पाओ, ठीक है। और उन्होंने इसके लिए क्या किया कि शारीरिक शिक्षा माने शारीरिक ताकत पर बल दिया। उसके लिए इन्होंने एक व्यायाम मंडल, ध्यान दीजिएगा, व्यायाम मंडल ये आपके पेपर में बार बार आता है। व्यायाम मंडल की स्थापना किसने किया था? चापेकर बंधु ने वहीं पर महाराष्ट्र में व्यायाम मंडल की स्थापना की। इसमें जाकर के लोग मल्ल युद्ध, कुश्ती वगैरह लड़ लड़ के अपने शरीर को ताकतवर बनाते थे। जब आपके शरीर में ही जोश नहीं रहेगा, ताकत नहीं रहेगा, तो मन मस्तिष्क शून्य पड़ जाएगा और <laughs> वैचारिक क्रांति कहां से होगी? विचारों का प्रवाह, एक सकारात्मक विचारों का प्रवाह कहां से हो सकता है? तो व्यायाम मंडल की स्थापना करके वहीं पर अपना शरीर को और लोगों के साथ मिलकर के शरीर बनाते थे, ठीक है।
सबसे बड़ी बात कि जब तिलक जी ने महाराष्ट्र में दो उत्सव शुरू किया था, एक गणेश उत्सव, एक शिवाजी उत्सव। जी हाँ, ये दोनों एक बहाना था सारे लोगों को, हजारों लाखों लोगों को एक जगह जुटा करके उनके बीच में क्रांतिकारी भाषण दे करके देशभक्ति की ज्वाला भड़काने का काम करते थे तिलक जी। और उसमें ये लोग जाते थे। कौन जाते थे? हमारे चापेकर बंधु तीनों, दामोदर बालकृष्ण वासुदेव, दामोदर बालकृष्ण वासुदेव, तीनों तीनों बार बार नाम, सबसे बड़े दामोदर, ठीक है। तो तीनों जाते थे, भाग लेते थे वहां पर, उन सबकी आ, मतलब क्रियाविधि देखकर, क्रियाकलाप देख करके उनके मन में भी हुआ कि हम भी कुछ करें। तो पूना में उन्होंने भी मनाना शुरू कर दिया। किसको? गणेश उत्सव और शिवाजी उत्सव, अपने दोस्तों के साथ। और काफ़ी भीड़ जुटाते थे। काफ़ी भीड़ जुटा करके वह भी प्र, आ, मतलब प्रयोग करने लगे कि देखें इससे क्या होता है। तो दामोदर जो बड़े वाले थे वो कविता गाते थे, मतलब कविता लिखते थे, और ये जो है दोनों भाई, जो वासुदेव और ये दो, ये दोनों लोग, ये दोनों गाते थे, बड़े सुंदर भजन गाते थे। और खास करके ऐसे भजन जो आपके अंदर है ना, एक था शिव भजन और एक था गणेश वंदना। तो लेकिन उस ढंग से वंदना नहीं थी, एक धार्मिक वंदना नहीं थी, ऐसी वंदना कि आपके ऊपर आक्षेप कर रहे हैं कि आप उठो, उठो, जागो और अपने आप को जगाओ, भारत माँ पुकार रही है, बेड़ियों में जकड़ी हुई है, आप लोग सोए हैं। इस ढंग का गाना गाते थे और लोगों को जुटाते थे और बड़े सुंदर गाते थे। आपको पता है संगीत में कितनी ताकत होती है, बड़े सुंदर गा गा के लोगों को प्रभावित करते थे। और नरमपंथी जो कांग्रेसी थे उनको क्या बोलते थे? उनको बोलते थे कि ये झंडा लहरा करके और बड़ी बड़ी बातें करके आज़ादी मिलने वाली नहीं है, एक हाथ में ढाल और एक हाथ में तलवार लेकर कूदो युद्ध के मैदान में, तब समझ में आएगा आज़ादी क्या होती है। ठीक है, दो चार लप्पड़ खा के और आप लोगों ने ये सोच लिया कि चलिए उदारवादियों से मतलब आज़ादी मिल जाएगी, ऐसा हो नहीं सकता। बड़ा ताना मारते थे। कौन? तीनों भाई, चापेकर बंधु, चाफेकर बंधु, चापेकर बंधु, जो भी कहो, दामोदर बालकृष्ण और वासुदेव, दामोदर बालकृष्ण और वासुदेव। ठीक है, तो पूना में ये सारे लोग गतिविधि कर रहे थे, कवि थे ही, ठीक है, गाना भी गाते थे, खूब बढ़िया बढ़िया भजन सुना सुना के लोगों के अंदर एक हाँ जो छिपा हुआ था देश प्रेम की भावना, उसको जागृत कर रहे थे। उसी दौर में अठारह सौ सत्तानवे में, ध्यान देना, अठारह सौ छियानवे सत्तानवे में, ये वही समय है जिस समय सुभाष चंद्र बोस का जन्म हुआ, एक ऐसे ही महापुरुष का। बताऊंगा उनके बारे में, कम से कम चार घंटे का वीडियो होगा तब जाकर समझ में आएगा। अठारह सौ सत्तानवे में, अठारह सौ सत्तानवे में पूना में बहुत बड़ा प्लेग फैला। प्लेग आपको पता होगा, प्लेग पिस्सू से होता है और वह चूहे के ऊपर बैठता है। चूहा जब मर जाता है, मतलब चूहा मर जाता है तो उसके वो जो जर्म्स होते हैं, वो फैल फैल के लोगों को काटते हैं और फिर मरते हैं, बहुत मरते हैं। मैंने तो एक बार बचपन में अनुभव किया है जब पूना में ही, आई थिंक सूरत में, सूरत में प्लेग फैला था जब, तो हजारों लाखों लोग मरे थे, हजारों लोग मरे थे। तो वो दौर था, इस समय तो इलाज हो गया था, उस समय कोई इलाज उलाज नहीं था। जब प्लेग फैला तो उस पूना में हजारों लोग मर गए, बहुत लोग मर गए, भुखमरी कगार पे आ गए। प्लेग फैलने का मतलब होता है कि एकदम बिल्कुल बिंदास, मौत पे मौत, मौत पे मौत, कोई रोकथाम नहीं। अब अंग्रेजी व्यवस्था पर सवाल उठने लगे कि है क्या, पूरी जनता त्राही त्राही करने लगी। प्लेग का ऐसा कुप्रभाव हुआ कि वहां के मतलब गवर्नर को एक रैंड नामक अधिकारी को plague commissioner बना के यहां भेजा गया, ठीक है, plague commissioner, plague commissioner. और उसका एक दोस्त था एमहर्स्ट, एमहर्स्ट, ठीक है, plague commissioner बना के रैंड को, Mr Rand को भेजा गया कि जाओ और तुम वहां का आकलन करो, तुम वहां का परिस्थिति देखो और लोगों की सहायता करो, हेल्प करो, जो भी दवाइयां हो सकती है, जो भी है ना बचाव हो सकता करो। ये रैंड इतना बड़ा कुत्ता था, इतना बड़ा कमीना था, ये शब्द हो सकता है यूट्यूब के गाइडलाइन में न हो, लेकिन फिर भी ठीक है, वीडियो हट जाए चलेगा, लेकिन जो इनके प्रति क्रोध है, जो आक्रोश है, वो निकलेगा ही। तो ये रैंड एक कुत्ता था, ठीक है। इसने क्या काम किया कि उसी बहाने इसको मौका मिल गया कि लोगों के घरों में घुसने का, बूट पहन के अंग्रेजों के साथ धड़धड़ा के घुसना, उनके पूजा गृह में धड़ाक से घुसना कि देखो मर तो नहीं रहे कोई, झूठ मूठ का मरने का बहाना। और सबसे बड़ी चीज, नहाते हुए महिलाओं के कमरे में घुस जाना, ठीक है, उसका गलत इस्तेमाल किया इसने, इस बंदे ने। पूजा गृह में जूता पहन के जाना, सोचिए आज के सैकड़ों साल पहले जहां धार्मिक भावना इतनी उच्च स्तर की थी हमारे भारतीयों में, जहां आज की तरह नहीं था कि लोग निकालते हैं कि भगवान है कि नहीं है, उस समय भगवान माने सब कुछ। तो उस दौर में आपके घर में बूट पहनकर घुस जा रहे हैं, वो जलजला अंदर अंदर उबाल मार रहा है, महिलाओं पर कुदृष्टि डाल रहे हैं, महिलाओं पर गंदी नजर डाल रहे हैं, नहाते हुए घुस जा रहे हैं, बस और लोगों को बाहर निकाल करके अरे पूना प्लेग में सब लोग मारे जाओगे, बाहर निकलो, नंगे अधरंगे सबको निकाल देते थे, लड़कियों को लड़कों को बेइज्जत करते थे। और कुछ तो जैसे नराधम होते हैं, उन्होंने कुछ अनुचित कार्य भी किया, ठीक है। तो इनके, इनको देखी देखा उबाल तो मार रहा था, लोग सुलग रहे थे, सुलग रहे थे पूना में, और खास करके हमारे चापेकर बंधु तो कुछ ज्यादा ही सुलग रहे थे, ठीक है। ये सब घटनाएं जब सुना कि प्लेग से बचाव के नाम पर पे ये रैंड नामक के plague commissioner जो है हमारे महिलाओं के साथ, हमारे पुरुषों के साथ और हमारी जनता के साथ अत्याचार कर रहा है, तो उनके मन में कुछ कुलबुला रहा था, गड़बड़ सब हो रहा था। तभी एक और पता चला, डायमंड जुबली 22 जून अठारह सौ सत्तानवे को पता चला कि महारानी विक्टोरिया महारानी विक्टोरिया की याद में, मतलब उनके सम्मान में एक डायमंड जुबली का वो मतलब किया जा रहा है, प्रोग्राम किया जा रहा है। डायमंड जुबली यानी हीरक जयंती मनाया जा रहा है, ठीक है। उनके जो सिंहासन हुए थे, मतलब सिंहासन आरूढ़ हुई थी, तो उसका हीरक जयंती डायमंड जुबली मनाया जा रहा था, पूरे देश में मनाया जाएगा। एक तो भारत की जनता तड़प रही थी प्लेग से या और भी आर्थिक समस्याओं से, सब प्रकार की समस्याओं से। उस दौर में आप उनका हीरक जयंती मना रहे हैं, वो तो बैठी हैं लंदन में और यहाँ पर हीरक जयंती मनाए जा रहे हैं, डायमंड जुबली मनाने जा रहे हैं। तो सोचिए, कल्पना करिए, हमारी जनता मर रही है, भूखों तड़प रही है, हाँ, और प्लेग से पिस रही है, लेकिन उस दौर में आप बड़ी बड़े पार्टी करने जा रहे हैं, बड़ी बड़ी आतिशबाजियां करने जा रहे हैं, दारू शराब की बोतलें टकराएंगी वहां पर। तो ये गए चापेकर बंधु जाते हैं मुंबई में, वहां पर एक जो इनका बड़ा सा मूर्ति लगा था विक्टोरिया का, उनके ना डामर, जिसको अलकतरा कहते हैं, उनके चेहरे पर अलकतरा पोत के जूतों की माला पहना के चोरी से भाग आए। वहां हड़कंप मचा, लेकिन कोई जान नहीं पाया कौन है। मुंह बांध कर जाते हैं और चले आते हैं। किसके ऊपर? महारानी विक्टोरिया की उस आदमकद प्रतिमा पर, माने मूर्ति पर, बुत पर पोत करके, डामर अलकतरा से पोत करके और जूतों की माला पहनाकर चले आते हैं। लेकिन उससे काम चलने वाला नहीं था। उनको था कि बस आज हमारे लिए यही दौर आ रहा है और हमारे लिए सबसे स्वर्णिम दौर है। कौन सा? ये रैंड जो है हीरक जयंती मनाने जा रहा है महारानी विक्टोरिया का, चलिए हम लोग भी कुछ काम करते हैं। तो इन लोगों ने प्लानिंग कर लिया, कुछ और भी दोस्तों को साथ लेकर के तीनों भाई आपस में कि आज इसकी हत्या करेंगे चाहे जैसे। और उसी दिन वहां पर जो जहां मनाया जाना था जिस हॉल में, वहां पर बारह बजे रात तक खूब दारू की बोतलें टकराई, आतिशबाजियां हुई, गाने बजाने हुए, बड़ी बड़ी पार्टियां हुई, बड़े बड़े लोग आए, अंग्रेजों का जमघट लगा हुआ था। और इधर पेड़ों के नीचे झुरमुट में क्रांतिकारी विचारों को सुलगाते हुए ये तीनों भाई भी थे, या ये कहिए दो भाई थे उस समय मेन, और उनके कुछ दोस्त थे। दोनों ने कहा कि ये आएगा, बग्घी से आता है, बग्घी, बग्घी माने घोड़ा गाड़ी, हाँ जैसे आज इक्का है तो उस टाइप का आएगा, वहीं पर मारना है। तो जब ये लोग बारह बजे लगभग खत्म हुआ तो बारह दस पर लगभग ये रोड से गुजर रहे थे बग्घी पर, तो हमारे दामोदर भाई, दामोदर भाई पहले तो बालकृष्ण जाते हैं, बालकृष्ण जाते हैं, चढ़ जाते हैं पीछे से, बग्घी ज्यों ज्यों जाती है आगे आगे पीछे से चढ़ जाते हैं और उसके बाद गलती से मार देते हैं एमहर्स्ट को, गोली मार देते हैं, तुरंत मर जाता है, तुरंत मर जाता है। फिर पता चलता है कि अरे वो तो रैंड बच गया। दूसरी जब बग्घी आती है तब बालकृष्ण जो दूसरे वाले थे वो जब चढ़ते हैं, वो भी चोरी से चढ़ते हैं। उसके बाद सामने आते हैं और मार देते हैं। तुरंत तो नहीं मरा, तीन दिन बाद मरा ये। रैंड को गोली मारने के बाद भी क्या क्या खाते हैं साले ये सब। तो रैंड ये तीन दिन बाद मरा, ठीक। तो दोनों की हत्या हो गई। कल्पना कर सकते हैं कि एमहर्स्ट, रैंड, plague commissioner, एक कमिश्नर हमारे इस क्षेत्र में भी हत्या हो जाए तो कितना बड़ा बवाल हो जाएगा, पूरा देश हिल जाएगा। तो वो तो अंग्रेजों का शासन था। रैंड की हत्या हुई, हिल गया। अट्ठारह सौ सत्तानवे में पहली पहली यूरोपियों की हत्या हुई थी। ध्यान दीजिएगा, इसके पहले किसी अधिकारी की ऐसे हत्या नहीं हुई थी। तो पहली हत्या थी, तहलका मच गया, धरपकड़ शुरू हो गया। दामोदर तो तुरंत पकड़े गए, बहुत जल्दी, बहुत जल्दी दामोदर जो चापेकर थे, दामोदर जो बड़े भाई, वो पकड़े गए और उनको फांसी की सजा सुना दी गई। जब वो जेल में थे, ध्यान दीजिएगा, जब वो जेल में थे तो उनसे तिलक जी मिलने आते हैं। कल्पना करिए, तिलक जैसा, बाल गंगाधर तिलक जैसा सही एक सहनसा आदमी किसी एक अदने से, अदना तो नहीं कहूंगा लेकिन इतना कहूंगा कि अपने हिसाब से तो अदने ही थे, उनसे मिलने जेल में जाते हैं और गीता देते हैं। और जिस प्रकार से कृष्ण ने उनको समझाया था अर्जुन को, उसी प्रकार वो भी कुछ अच्छी अच्छी बातें बताते हैं। और कहा जाता है कि गीता लेकर ही वह, हाँ, अठारह अप्रैल, ध्यान दीजिएगा, अठारह अप्रैल ये गिरफ्तार हुए सत्तानवे में, लेकिन अठारह अप्रैल अठारह सौ अट्ठानवे में इनको फांसी पर चढ़ा दिया गया। कहा जाता है गीता लेकर गए थे और यरवदा जेल में, यरवदा माने Pune में, Pune के यरवदा जेल में इनको फांसी लगा दिया गया। किसको? दामोदर को, बड़े वाले भाई को, ध्यान दीजिएगा, दामोदर को फांसी पर चढ़ा दिया गया। उसके बाद धरपकड़ शुरू हुआ। बालकृष्ण तो हाथ में नहीं आए, लेकिन और इसके बाद तुरंत जब बड़ा बेटा गुजरता है तो मां पर क्या गुजरती है, उनका भी हार्ट अटैक आया, वो भी गुजर गुजर गई तुरंत। उसके बाद उनके रिश्तेदारों पर जैसे प्रेशर बढ़ने लगा। आज अगर कोई एक फरार होता है तो क्या क्या हाल होता है अगल बगल वालों का, तो वही हाल होगा, रिश्तेदारों को पकड़ना, पीटना, तोड़ना, है ना, उनको टार्चर करना, सारा कुछ देख करके बाल कृष्ण से भी रहा नहीं गया, उन्होंने भी अपने आप को सरेंडर कर दिया। सरेंडर कर दिया, उनको भी फांसी की सजा सुनाई गई। अभी हुई नहीं थी, फांसी की सजा सुनाई गई। किसको? बालकृष्ण को। लेकिन जो तीसरे थे, वासुदेव थे, उनके मन में पनप रहा था कि बताने वाला कौन है, पकड़वाने वाला कौन है, कौन पकड़वाया। ध्यान दीजिएगा, इनके ऊपर बीस हजार का इनाम रखा गया था। जो दामोदर थे उनके ऊपर बीस हजार का इनाम रखा गया था। उस दौर में बीस हजार रुपए का इनाम जब ये मार के निकलते हैं, और उसमें गद्दारी किसने किया था? द्रविड़ बंधु। द्रविड़ बंधु माने दो भाई थे, इसमें थे गणेश शंकर द्रविड़, ध्यान दीजिएगा, गणेश शंकर, दो और गद्दारों का नाम याद रख लीजिए, गणेश शंकर द्रविड़ और रामचंद्र द्रविड़। नाम देखिए, गणेश, शंकर, रामचंद्र, क्या जबरदस्त। ये द्रविड़ बंधु थे, दोनों भाई थे। इन लोगों ने ही मुखबिरी की थी जिससे दामोदर पकड़े गए थे। दामोदर हरि चापेकर पकड़े गए थे। तो इनके, इनको खोज रहा था कौन? तीसरा वाला वासुदेव। जब दामोदर भी पकड़े गए, बालकृष्ण तो अपने आप सरेंडर कर दिए जब देखा कि उन्होंने इस तरह पर अत्याचार हो रहा है। लेकिन ये जो तीसरे वासुदेव थे वो अपने एक मित्र रानाडे, वो वाले रानाडे नहीं, रानाडे, रानाडे के साथ मिलकर के वो आ, आते हैं और इनको खोज खोज करके घर से निकालते हैं, बाहर निकालते हैं और आ, खड़े करके गोली मार देते हैं दोनों को, इनको और इनको, दोनों गद्दारों को। ध्यान दीजिएगा, गद्दार तो बहुत हुए हमारे यहाँ, है ना, हमने उस दिन भी गद्दार का जिक्र किया था। और गणेश शंकर द्रविड़ और रामचंद्र द्रविड़, इन दोनों को घर से बाहर निकालकर दोनों को गोली मार दिया। किसने? और लेकिन दोनों फिर पकड़े जाते हैं। कौन? दोनों मित्र, दामोदर, वासुदेव चापेकर और रानाडे, दोनों मित्र पकड़े जाते हैं और उनको भी फांसी की सजा सुनाई जाती है। चार का चारों को फांसी की सजा, देख ध्यान दीजिएगा। तो इनको 8 मई, माने 8 मई 1899 को, किसको? ये रानाडे और मित्र दोनों, रानाडे और वासुदेव, माने छोटे भाई को, सबसे छोटे भाई को 8 मई 1899 को इनको फांसी दे दी गई। और 12 मई को, 12 मई को ये जो बालकृष्ण थे, दूसरे वाले बालकृष्ण को, इनको फांसी दी गई। तो जब इनको फांसी दी गई, क्या नाम है, वासुदेव रानाडे को, सबसे छोटे बेटे को, तो पिता को हृदयाघात हुआ और वो भी गुजर गए। एक साथ इतने लोगों पर अत्याचार, इतने भाई कुर्बान हो रहे हैं देश के लिए, अपनी जिंदगी का कोई कोई मतलब नहीं, शादी विवाह ये वो सब कुछ, अभी तो युवा थे। और 8 मई को, ध्यान दीजिएगा, वो एक साल पहले थे, ये जून में अठारह सौ, सॉरी अप्रैल में अठारह सौ अट्ठानवे में, ये मई में रानाडे और वासुदेव को, वासुदेव बने हरि चापेकर को, और 12 मई 4 दिन बाद इन सबको भी यरवदा जेल में ही, ध्यान दीजिएगा, यरवदा Pune में, यरवदा जेल में ही फांसी दे दी गई। एक एक साथ एक साल के अंदर में तीन तीन पुत्रों की कुर्बानी देने वाले वो माँ बाप कितने धन्य रहे होंगे। मैं आप सभी की तरफ से उन, उनको क्या कहूं, प्रणाम करूं कि कितना बड़ा आ, उनको शुभकामना दिया जाए कि ऐसे पुत्रों को पैदा करके आपने भारत मां को धन्य किया था। ठीक है, तो ये आज हम लोगों ने देखा चापेकर बंधुओं के बारे में। तीन चापेकर बंधु कौन कौन? दामोदर हरि चापेकर, बालकृष्ण हरि चापेकर और वासुदेव हरि चापेकर, उनका मित्र रानाडे, रानाडे और दो गद्दार गणेश शंकर द्रविड़ और रामचंद्र द्रविड़। ठीक है, तो इस बारे में मारा किस मारा किसको था? उन्होंने plague commissioner Mr Rand को गोली मारा था और यहीं से विदेशियों की यानी अंग्रेजों की हत्या का सिलसिला शुरू हो गया था। ठीक है, पहली हत्या थी। कैसा लगा जरूर बताइएगा। आधुनिक इतिहास नहीं, प्राचीन इतिहास भी अब शुरू होने वाला है। ठीक है, अब जम के धीरे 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 और रोज कुछ ना कुछ आता रहेगा। बताइएगा आप लोग कैसा लगा। आपके परीक्षा के लिहाज से भी बहुत जबरदस्त है, कभी भूलेगा नहीं कोई चीज, नहीं तो चापेकर में कौन नहीं थे कौन थे सब गड़बड़ा जाता है। कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो कमेंट जरूर करना, लाइक सब्सक्राइब शेयर आपके हाथ में है। अच्छा लगे तो करते जाइए, लेकिन मैं कहूँगा इनको शेयर जरूर करिए, पढ़ाइए, महापुरुषों के बारे में बताइए जिनको कम लोग जानते हैं, या इनको तो जानते हैं लेकिन हाँ, उस लिहाज से नहीं जिसको जिससे हम भगत सिंह और चंद्रशेखर आजाद को जानते हैं। ठीक है, चलते हैं, नमस्कार।